नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी, और वो है मटर के chole, जो बिल्कुल भी तेल नहीं इस्तेमाल होता है, बिना तेल के बनाए जाते हैं ये। और इसी के साथ गेहूँ के आटे के सॉफ्ट सॉफ्ट ये कुलचा और साथ ही में एक स्पेशल वाली चटनी। इन तीनों का कॉम्बिनेशन खाने में इतना बढ़िया लगता है, मटर के chole, आटे के कुलचे और ये बढ़िया सी चटनी। सबसे पहले मटर के chole बनाने के लिए आपको चाहिए सफ़ेद मटर। ये मैंने दो कप जितने लिए हैं। इसके अंदर हम पानी डालकर ढककर इसे हम ओवरनाइट सोक करेंगे, यानी कि रात भर इसे भिगो के रख देना है। आप इसे दिन के छः सात घंटे भी भिगो सकते हैं। जब तक ये भीग रहे हैं हम कुलचे का आटा गूंद लेते हैं। तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे के सॉफ्ट फूले फूले एकदम बढ़िया से कुलचे। तो कुलचे का आटा गूंदने के लिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप गेहूं का आटा। बीच पे थोड़ी सी जगह बना लेंगे। इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, एक पैकेट मिल्क पाउडर जो दस रुपये वाला आता है, आधी चम्मच पिसी हुई चीनी यानी कि पाउडर शुगर, आधा कप दही, आधी चम्मच बेकिंग सोडा, दो चम्मच तेल। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है गेहूं के आटे के अंदर। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है दूध। इसे मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था। तो दूध आपके घर पे जो भी आता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ये बात का ध्यान रखें कि दूध से ही आपको आटा गूंदना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालें और आटा आपको गूंद लेना है। तो कुलचे के लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है। तो ऐसा नहीं कि आप एक ही साथ दूध को डाल दें, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और आटा गूंदना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध को डाल रही हूँ और आटा गूंद लिया है। आटा ना ही ज़्यादा सख्त है ना ही ज़्यादा नरम, बस ऐसा ही होना चाहिए। अब थोड़ा सा तेल लगाकर इसे हम अच्छे से मसलेंगे जब तक देखिए कुछ इस तरह से हो जाए तब तक। उसके बाद ना इसके ऊपर हम फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और ढककर इसे हम तीस मिनट के लिए रख देंगे। मैंने इसे छः से सात घंटे भिगोया था ये सफ़ेद मटर को। आप इसे रात भर भी भिगो सकते हैं। और ये कुछ इस तरह से हो गए, आप देख सकते हैं। फूल जाएंगे तो इसे कुकर में डालकर दो ग्लास पानी डालें, थोड़ा सा नमक डालकर ढककर इसे दो सीटी यानी कि दो विसल आने तक पका ले। जैसे पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोलें। और ये देखिए मटर अच्छे से पक गए हैं। अब यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच आमचूर पाउडर और आधा कप जितना पानी। अच्छे से इसे हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मटर के chole, इसमें तेल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं होता है, पर फिर भी ये इतने चटपटे और टेस्टी लगते हैं ना।
तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया, अब इसे हम साइड में रख देंगे। और ये जो मटर है जो हमने पकाए थे, इसे हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे, यानी कि थोड़ा सा मसल लेना है, ज़्यादा नहीं। अब इसके अंदर आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, काला नमक, सफ़ेद नमक, एक चौथाई चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी अदरक को कद्दूकस करके डालेंगे। और ये आमचूर पानी को मिला के रखा था ना, वो दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्ची, तीन बारीक कटे हुए टमाटर, दो बारीक कटे हुए प्याज और थोड़े से धनिया के पत्ते। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर भी जो मैंने इसके अंदर नमक और मसाले डाले, अब अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। आधा कप जितना और पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर के chole बनकर तैयार है। इसे मैंने तीस मिनट रखा था आटे को और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो गया है। एक बार मसलने के बाद एक छोटी सी लोई ले लेंगे, इसे मसल लेंगे और यहाँ पर ना पैन में हम जो कुलचे उसे बनाएँगे तो मैंने गरम करने रख दिया है। लोई के ऊपर मैंने सूखा आटा छिड़क लिया है, गेहूँ का थोड़ा सा हाथों से फैलाने के बाद काले तिल और धनिया के पत्ते लगा ले और इसे बेलना है। तो कुलचे को ज़्यादा पतला ना बेले, हल्का सा मोटा रखे। पैन या फिर तवा आपको रख देना, तवे पर भी बना सकते हैं। पैन अच्छे से गर्म हो गया है तो कुलचे को डालेंगे और कुलचे के जो आजू बाजू है ना, जो साइड से, उस पर हम पानी छिड़क लेंगे थोड़ा सा, ढककर धीमी आंच पर एक से दो मिनट तक पकने देंगे। उसके बाद इसे पलट लीजिए और अब आप इसको ढकना नहीं है, ऐसे खुला ही आपको अच्छे से सेकना है। जैसे ये हल्का हल्का सेकना शुरू हो जाए तो तेल लगाएँ और आप देखेंगे कि ये जैसे जैसे पक रहा है ना, ये बढ़िया से फूल रहा है। ऐसा नहीं एक कुलचा फूलेगा, सारे के सारे कुलचा ऐसे ही आपके फूलेंगे। और इसे आपको अच्छे से सेकना है क्योंकि रोटी जो होती है ना वो पतली होती है पर कुलचा हल्का सा मोटा होता है, तो कहीं से कच्चा ना रहे, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अच्छे से सेक लिया, इसी तरह से हम पैन में डाल देंगे ये दूसरा कुलचा। साइड पर हम पानी छिड़क लेंगे, एक से दो चम्मच जितना, ज़्यादा नहीं। ढककर इसे धीमी आंच पर पकाना है, नहीं तो नीचे से जल सकता है। उसके बाद ढक्कन को हटा ले और इसे पलट ले। आप देख सकते हैं अब हम हल्का हल्का तेल लगाते जाएँगे और इसे अच्छे से सेक लेंगे। देखिए एकदम गुब्बारे की तरह जो कुलचा है ना वो बढ़िया से फूल रहा है। और ये जब आप बनाकर खाएँगे ना आपको लगेगा ही नहीं कि ये आटे के कुलचा बना हुए हैं, ये इतने टेस्टी लगते हैं ना। चलिए बना लेते हैं ये स्पेशल वाली चटनी जो ये मटर के chole और कुलचे के जो साथ खाई जाती है ना, इतना स्वाद बढ़ा देगी ना आपका। दो कप पालक को अच्छे से वॉश करके काट ले। कढ़ाई में आधी चम्मच तेल जैसे ही गर्म हो जाए, आधी चम्मच चना दाल, आधी चम्मच सफ़ेद उड़द दाल, थोड़ा सा अदरक के टुकड़े को काट कर डाल दे और दो हरी मिर्ची। ऐसे आपको भून लेना है एक से दो मिनट तक सभी चीज़ों को। देख सकते हैं इस तरह से हो जाए तो इसके अंदर ये कटी हुई पालक डाल दे और इसे भी तकरीबन दो से तीन मिनट तक आपको अच्छे से भूनना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से भून लिया। अब इसे हम मिक्सर जार के अंदर इस तरह से निकाल लेंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच जितना नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। आप ताज़ा नारियल भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ी सी इमली डालेंगे, काफ़ी अच्छा स्वाद आता है और आधा कप जितना पानी। इसे ढककर हमें पीस लेना है और आप देख सकते हैं ये चटपटी बढ़िया सी चटनी बनकर तैयार है।
तो चलिए अब प्लेट में इसे सर्व करते हैं बढ़िया से। ये बिना तेल के और बहुत ही चटपटे, कम मेहनत में बनने वाले मटर के chole, साथ ही साथ ये फूले फूले एकदम सॉफ्ट, खाते मुंह में जाते ही ऐसे घुल जाए ये बढ़िया से गेहूं के आटे के कुलचा और ये स्पेशल चटनी, कॉम्बिनेशन बहुत ही ये बढ़िया है। तो घर पर इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। आप देख सकते हैं कुलचा कितने बढ़िया है, देखिए कितने सॉफ्ट है। तो ट्राई कीजिएगा और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.